बादलों की तरह।
Hello friends, welcome back my YouTube channel. Friends, अगर आप लोग भी इस तरह का प्यारा सा love status अपने किसी समवन स्पेशल के लिए अपने मोबाइल से क्रिएट करना चाहते हैं दोस्तों, इसके लिए आपको ये वीडियो पूरा लास्ट तक देखना होगा। और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है तो प्लीज रेड बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं डेली इस तरह की वीडियोस लाता रहता हूं। और दोस्तों बेल आइकन पर क्लिक करके इसको ऑल पर जरूर सेलेक्ट करते हैं, क्योंकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं आपको तुरंत का तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। दोस्तों आप लोगों को बता दूं, इस वीडियो को मैंने काइनमास्टर ऐप में एडिट किया हुआ है। दोस्तों अगर आपके पास काइनमास्टर ऐप नहीं है, इसको डायरेक्टली आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर दोस्तों डायरेक्टली आप इसको मेरे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सिंपली दोस्तों काइनमास्टर को डाउनलोड करने के बाद आपको इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको प्लस के आइकन पर जाना है। प्लस के आइकन पर जाने के बाद दोस्तों आप लोगों को 16:9 वाले रेशियो को सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों जैसे इस रेशियो को सिलेक्ट करेंगे आपकी पूरी की पूरी गैलरी आपके सामने ओपन हो जाएगी। अब दोस्तों जिस भी पिक का आप स्टेटस बनाना चाह रहे हो सिंपली आपको उस पिक को ले लेना है। उस पिक को लेने के बाद दोस्तों सिंपली आपको डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों पिक के नीचे एक लेयर आ रही है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जितना बड़ा आप स्टेटस बनाना चाह रहे हो सिंपली आपको वहां तक इसको कर लेना है। करने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है, आपको एडजस्टमेंट वाले ऑप्शन पर जाना है। एडजस्टमेंट वाले ऑप्शन पर जाने के बाद दोस्तों यहां देख सकते हैं थर्ड नंबर पर सैचुरेशन आ रहा है, इसको आपको बिल्कुल जीरो तक यानी -100 कर देना है। 100 करने के बाद दोस्तों एक स्टेप बैक आना है। एक स्टेप बैक आने के बाद दोस्तों आपको सीजर के बगल वाले बटन पर जाना है और इक्वल वाले साइन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपको अपनी दोनों उंगलियों से इसको जूम करके पूरी स्क्रीन पर अच्छे से सेट कर देना है। सेट करने के बाद दोस्तों आप लोगों को सिंपली डन वाले बटन पर क्लिक करना है और वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट पर आ जाना है। अब दोस्तों आपको फिर से लेयर वाले ऑप्शन पर जाना है, इफेक्ट वाले ऑप्शन पर जाना है और दोस्तों यहां पर आपको बेसिक इफेक्ट वाले ऑप्शन पर चले जाना है और यहां पर दोस्तों आपको गैसियन ब्लर का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सिंपली यहां पर टैप कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जो ये इफेक्ट आया है इसको आपको फुल स्क्रीन कर देना है। फुल स्क्रीन करने के बाद दोस्तों आप लोगों को सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाना है और इसकी स्ट्रेंथ को आपको 3 तक कर देना है। 3 करने के बाद दोस्तों आपको ये ब्लर को पूरे अपने स्टेटस के बराबर कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक करना और वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट पर आ जाना है। अब दोस्तों आप लोगों को बता दूं, इस वीडियो में मैं जितना भी एक्सटर्नल मटेरियल यूज करूंगा उसको आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर दोस्तों आप डायरेक्टली मेरे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पर एक ब्लैक स्क्रीन template लेकर आनी होगी। दोस्तों इसके लिए आपको लेयर वाले ऑप्शन पर जाना है, मीडिया वाले ऑप्शन पर जाना है और सिंपली दोस्तों इस ब्लैक स्क्रीन template को लेकर आ जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ये कुछ इस तरह से आएगी। अब दोस्तों आपको सीजर के बगल वाले बटन पर जाना है और इसको फुल स्क्रीन कर देना है। फुल स्क्रीन करने के बाद दोस्तों एक स्टेप बैक आना है, इन ऑप्शन को स्क्रॉल करना है, ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर जाना है, फिर से थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पर इसको स्क्रीन कर देना है। स्क्रीन करने के बाद दोस्तों आप लोगों को सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहां पर जो आपने पिक यूज की थी उसका आपको बिना बैकग्राउंड के यानी विदाउट बैकग्राउंड की पिक यहां पर लेकर आनी है। इसके लिए दोस्तों आपको डायरेक्टली गूगल में जाना है। गूगल में जाने के बाद आपको टाइप करना है remove.bg। remove.bg जैसे ही आप टाइप करेंगे आपकी पूरी की पूरी गैलरी आपके सामने ओपन हो जाएगी। अब वहां पर दोस्तों आप अपनी इसी पिक को अपलोड कर दीजिएगा, आपको बिना बैकग्राउंड की पिक मिल जाएगी। बिना बैकग्राउंड की पिक को डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको लेयर पर जाना है, मीडिया वाले ऑप्शन पर जाना है और सिंपली दोस्तों उस बिना बैकग्राउंड की पिक को आपको यहाँ पर लेकर आ जाना है। दोस्तों यहाँ पर देख लेता हूं मैं मेरी बिना बैकग्राउंड वाली पिक कहां पर है। दोस्तों देख सकते हैं बिना बैकग्राउंड की पिक यहां पर आपको इस तरह से लेकर आ जानी है। अब आपको दोस्तों यहां पर इसको अच्छे से सेट कर देना है।
सेट करने के बाद दोस्तों इसको आपको अपने पूरे status के बराबर कर देना है और दोस्तों थोड़ा सा आपको इसको स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पर एडजस्टमेंट वाले ऑप्शन पर आ जाना है। उसमें दोस्तों हमने पहले क्या किया था, सैचुरेशन को कम किया था। इसमें दोस्तों हमको थोड़ा सा सैचुरेशन वाले इसको थोड़ा सा इंक्रीज कर देना है, अप्रॉक्स 40 तक कर देना है। करने के बाद दोस्तों हमको सिंपली डन वाले बटन पर क्लिक करना है और वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट पर आ जाना है। अब दोस्तों यहाँ पर हमको एक my love की PNG लेकर आनी होगी। इसको भी दोस्तों आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर सकते हो, मेरे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद सिंपली दोस्तों लेयर वाले ऑप्शन पर जाना है, मीडिया वाले ऑप्शन पर जाना है और सिंपली दोस्तों इस my love की PNG को लेकर आ जाना है। दोस्तों इसको थोड़ा सा जूम करके आपको यहाँ पर अच्छे से सेट कर देना है। सेट करने के बाद दोस्तों इसको आपको अपने पूरे status के बराबर कर लेना है। पूरे status के बराबर करने के बाद दोस्तों सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक करना और वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट पर आ जाना है। अब दोस्तों यहां पर हमको एक लिरिक्स सॉन्ग लेकर आना है। दोस्तों इसको भी आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं और मेरे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद सिंपली लेयर वाले ऑप्शन पर जाना है, मीडिया वाले ऑप्शन पर जाना है और सिंपली दोस्तों इस लिरिक्स सॉन्ग को यहाँ पर लेकर आ जाएंगे। दोस्तों देख सकते हैं कुछ इस तरह से आएगा। थोड़ा सा इसको बड़ा कर लीजिएगा। बड़ा करने के बाद दोस्तों आप इसको कुछ इस तरह से यहाँ पर सेट कर देंगे। सेट करने के बाद दोस्तों इन ऑप्शन को स्क्रॉल करना है, ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर जाना है। ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर स्क्रीन वाले ऑप्शन पर टैप कर देना है। स्क्रीन वाले ऑप्शन पर टैप करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों ये status बनकर आपका तैयार हो चुका है। बस अब आपको इसको एक्सपोर्ट करना है। एक्सपोर्ट करने से पहले दोस्तों आपको यहाँ पर एक बॉर्डर PNG लगानी होगी। दोस्तों इसको भी आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं, मेरे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद लेयर वाले ऑप्शन पर जाइए, मीडिया वाले ऑप्शन पर जाइए और सिंपली दोस्तों इस बॉर्डर PNG को लेकर आ जाएंगे। दोस्तों देख सकते हैं ये कुछ इस तरह से आएगी। अब दोस्तों आपको सीजर के बगल वाले बटन पर जाना है, इसको भी फुल स्क्रीन कर देना है। फुल स्क्रीन करने के बाद दोस्तों इसको भी आपको पूरे status के बराबर कर लेना है। इसके बाद दोस्तों सिंपली डन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों ये status बनकर तैयार हो चुका है। इसको एक्सपोर्ट करने के लिए सिंपली दोस्तों आपको शेयर वाली बटन पर जाना है और एक्सपोर्ट वाली बटन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों विद इन 1 मिनट ये वीडियो एक्सपोर्ट होकर आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। दोस्तों इस तरह से आप लोग बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत ही आसानी से एक प्यारा सा love status बना सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके हमको बताइए। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड के पास शेयर कीजिएगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलता हूं कल एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ, एक नई ट्रिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।